Hey friends, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे CSS के साथ में HTML। CSS exactly होता क्या है वो हम अभी डिस्कस करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरा फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है जिसमें आपको मैंने बताया कि प्रोफेशनली WEB DEVELOPMENT एनवायरनमेंट कैसे सेटअप करें विथ लाइव सर्वर एक्सटेंशन, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में पुट कर दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर बात करें CSS की, तो CSS का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। जैसा कि आप जानते हैं कि HTML सिर्फ कंटेंट पुट करने के लिए होता है वेबसाइट में, लेकिन अगर उसे वेब-, वेबसाइट को ब्यूटीफाई करना है तो आपको CSS का यूज़ करना होगा, कैस्केडिंग स्टाइल शीट का यूज़ करना होगा। फ्रेंड्स, अगर आप इस पेज को देख रहे हैं तो ये पेज बिल्कुल ही सिंपल है, जस्ट सिंपल टेक्स्ट है और इमेज लगी हुई है, इसमें कोई जो है स्टाइल नहीं है। अगर आपको स्टाइल ऐड करना है तो CSS आपको अप्लाई करना होगा। फ्रेंड्स, अगर बात करें स्टाइल ऐड करने की, तो स्टाइल ऐड करने के लिए आपके पास दो टैग्स हैं जिनको हम, अ, स्टाइल नाम से भी जानते हैं। स्टाइल मैंने ओपन किया, स्टाइल क्लोज किया। एक दूसरा टैग भी है जिसका नाम है लिंक। इन दोनों को हम डिस्कस करेंगे CSS को अप्लाई करने के लिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जान चुके हैं, दो टैग्स हैं, एक है स्टाइल और एक है लिंक। इन दो टैग्स का यूज़ करेंगे हम अपने पेज पे स्टाइल पुट करने के लिए। ठीक है, तो पहले हम बात करते हैं स्टाइल, स्टाइल की। स्टाइल जैसे ही आपने टैग लगा दिया, अब इसके अंदर जो भी कोड लिखोगे वो CSS का होगा। फ्रेंड्स, स्टाइल जो टैग है इसके अंदर आप जो भी लिखोगे वो इस पेज पे वो CSS रूल अप्लाई हो जाएगा। लेकिन आप चाहते हो कि नहीं, मैं CSS का जो भी, अ, कोड है, वो जो टैग है, वो मैं आउटसाइड ऑफ दिस पेज लिख दूँ, मैं इस, इस पेज में नहीं लिखूँ, तो मैं यूज़ करूँगा link tag, right. Link tag use होगा अगर मेरा CSS का जो कोड है वो इस पेज के अंदर नहीं रखना है, आउटसाइड दिस पेज रखना है, तो मैं लिंक टैग का यूज़ करूँगा। अगर मुझे इसी पेज में CSS का कोड लिखना है तो मैं किसका यूज़ करूँगा, स्टाइल टैग का यूज़ करूँगा। तो फ्रेंड, बेस्ट तरीका कौन सा है? एक्चुअली क्या है कि लिंक जो है टैग यूज़ करेंगे तो हम CSS को बाहर रख पाएंगे अपने पेज से। अपने पेज से अगर बाहर रख पाएंगे तो आप किसी भी CSS फाइल जो है, CSS फाइल जिसमें CSS का कोड लिखा हुआ है, आप उसे अटैच कर पाओगे अपने HTML पेज के साथ। और लिंक टैग को ही हम सबसे ज़्यादा प्रेफर करेंगे यूज़ करना, बिकॉज ये स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है CSS के लिए कि आप किसी भी दूसरे लोकेशन से CSS फाइल्स उठाओगे और लिंक कर दोगे अपने HTML के साथ। तो अब चलिए देखते हैं कि कैसे यूज़ करना है इनको। तो पहले मैं बात करता हूँ स्टाइल टैग की। स्टाइल टैग के अंदर मुझे CSS यहीं लिखना होगा, इसी पेज के अंदर लिखना होगा, और इसके अंदर मैं जो भी लिखूंगा स्टाइल टैग के अंदर वो HTML टैग नहीं होगा, वो HTML नहीं होगा, वो होगा CSS। तो चलिए फ्रेंड्स, CSS को लिख के देखते हैं यहाँ पे। तो CSS में मेनली थ्री कंपोनेंट होते हैं। थ्री कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं? आपको लिखना होता है SELECTOR, राइट। SELECTOR एक कंपोनेंट होता है और फिर कर्ली ब्रेसेस देना होता है, फिर आपको उस SELECTOR की प्रॉपर्टी देनी होती है और फिर वैल्यू और फिर सेमी कॉलन, राइट। प्रॉपर्टीज़ और वैल्यू बहुत सारी हो सकती है, प्रॉपर्टी, दूसरी प्रॉपर्टी भी हो सकती है और उसकी वैल्यू भी हो सकती है, राइट। तो एक SELECTOR और मल्टीपल प्रॉपर्टी और वैल्यू, राइट। तो अब आप इसे कैसे अप्लाई करेंगे, SELECTOR है क्या एग्जैक्टली? SELECTOR वो है जिस एलिमेंट को आप टारगेट करना चाहते हो, जिस एलिमेंट को आप ब्यूटीफाई करना चाहते हो। जैसे कि हमारे केस में क्या है, सपोज मैं एच वन को जो है वो ब्यूटीफाई करना चाहता हूँ, मैं SELECTOR यहाँ पे लिख दूंगा एच वन, राइट। प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, तो प्रॉपर्टीज़ और वैल्यू मैं लिखता हूँ। तो प्रॉपर्टीज़ मैंने कहा कि मैं कलर चेंज करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में लिख दूंगा कलर, राइट, कॉलन, और वैल्यू में मैंने लिख दिया, सपोज मैं रेड चेंज करना चाहता हूँ तो मैंने लिख दिया रेड। अब वैसे ही आप दूसरी प्रॉपर्टीज़ को भी लिख सकते हो, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे सेव किया, सेव करते ही देखिए यहाँ पे राइट साइड में my first website red colour में हो चुकी है, राइट। तो SELECTOR क्या है, SELECTOR जिस एलिमेंट को आप टारगेट करना चाहते हो उसकी प्रॉपर्टीज़ लिख दीजिए और उसकी वैल्यू दे दीजिए। सेम आपको friends, suppose welcome to my website है, ये, ये कौन सा है, एच टू है, एच टू को टारगेट करना है, तो यहाँ पे आप एच टू लिख दीजिए SELECTOR और आपको कर्ली ब्रेसेस देना है और इसका कलर चेंज करना है तो आप कलर चेंज कर दीजिए, कलर, और मैंने लिखा ब्लू, ठीक है। तो ये रेडीमेड कलर्स है, आप इसे चेंज कर सकते हो, कंट्रोल एस करो, ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पे ब्लू हो गया। फ्रेंड्स है ना आसान ये, आप देख सकते हो। अगर आप बात करो इनको कंप्लीटली कंबाइन क्या बोलेंगे, ये SELECTOR है, प्रॉपर्टीज है, वैल्यू है, तीनों को बोलेंगे CSS RULES, ठीक है। तो आप जितने भी ऐड करते जाओगे ये तीनों चीज़ें, आप बोलोगे कि हमने CSS RULES ऐड किया। तो मैंने दो CSS RULES ऐड कर दिए हैं, स्टाइल के अंदर CSS RULES लिखे हैं मैंने, ओके। तो यहाँ पे CSS RULES ऐड किए हैं एच वन एच टू के लिए। क्या मैं और चीज़ों के लिए ऐड कर सकता हूँ, इमेज के लिए कर सकता हूँ? हाँ जी कर सकता हूँ, ठीक है। और तो आपको क्या करना है, धीरे धीरे अप्लाई करते जाना है। सपोज मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ इमेज को के लिए, बैकग्राउंड के लिए। बैकग्राउंड के लिए क्या होगा, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा बॉडी, यानी टारगेट मैंने SELECTOR क्या रखा, बॉडी, यानी बॉडी के अंदर जो भी चीज़ें हैं उस पर ये अप्लाई हो जाएगा CSS रूल। और मैंने कहा बैकग्राउंड, ठीक है, बैकग्राउंड मैंने कहा, बैकग्राउंड कलर ले लिया, बैकग्राउंड कलर मैंने कहा, तो जो भी पॉपुलर नेम है वो पॉपुलर नेम तो आप इजीली दे सकते हो, जैसे कि मैंने कहा स्काई ब्लू, राइट, और सेव कर दिया। तो यहाँ पे देखिए स्काई ब्लू आ गया। तो पॉपुलर नेम को तो आप इजीली नाम के साथ रिकॉल कर सकते हो और उनको यूज़ कर सकते हो एज अ वैल्यू। लेकिन सपोज ऐसा कोई कलर जिसका नाम नहीं पता है तो आप इस पर क्लिक करोगे, ये जो क्लिक करते ही यहाँ से आप चूज़ कर लोगे जो कलर आपको चाहिए, ठीक है। तो मैंने सपोज़ ये कलर चूज़ कर लिया, ठीक है, और सेव कर दिया। तो देखिए ये कलर ऑटोमेटिक अप्लाई हो गया बैकग्राउंड पे। तो बॉडी पे जो चीज़ अप्लाई की बैकग्राउंड कलर, तो बैकग्राउंड चेंज हो गया। एच टू पे अप्लाई की कलर ब्लू, तो ब्लू कलर हो गया एच टू। और हेडिंग पे अप्लाई की एच वन पे और यहाँ पे रेड कलर कर दिया। तो आई होप आपको ये वीडियो सीरीज़ बहुत ही अच्छा लग रहा होगा, वेब डेवलपमेंट का लग रहा होगा कि समथिंग हमने आज लर्न किया और आप इस सीरीज़ को एंजॉय भी कर रहे होगे। फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बैकग्राउंड कलर की, तो मैं यहाँ पे एक रिमूव भी कर दूंगा, बैकग्राउंड सिर्फ लिख दूंगा तब भी ये वर्क करेगा, ठीक है। सेव किया तब भी ये वर्क करेगा। तो फ्रेंड्स, मैं एच टू SELECTOR के लिए कुछ और करता हूँ। जैसे एच टू SELECTOR है उसे मैं थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बनाना चाहता हूँ, तो यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी होती है ओपेसिटी। ये देखिए विजुअल स्टूडियो कोड आपको हेल्प भी कर रहा है कि फाइंड आउट करने में प्रॉपर्टीज़ को। कॉलन, और मैंने लिखा यहाँ पे 0.5, राइट, और सेव कर दिया। तो यहाँ पे देखिए स्लाइडर जो है लाइट हो गया है, लाइट कलर में ये आ चुका है। तो आपका ये जो टेक्स्ट है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, ओपेसिटी से आप ट्रांसपेरेंसी अचीव कर सकते हो। लेट सपोज फ्रेंड ये जो हेडिंग है एच वन, मैं उसमें, मैं उसका बैकग्राउंड देना चाहता हूँ, राइट। तो बैकग्राउंड कैसे दोगे, तो यहाँ पे आप एच वन SELECTOR को टारगेट करोगे और एच वन के रूल्स में चेंजेस करोगे। यहाँ पे लिखना है आपको बैकग्राउंड और आपको जो कलर देना है दे दीजिए। तो मैंने कहा कि कलर, अ, जो है ब्लू कर दिया, ये ग्रे कर दिया, राइट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रे कलर हो चुका है और आप इजीली यहाँ पे, मैं यहाँ पे कलर को रेड कर, रेड की जगह पे वाइट कर देता हूँ। तो ये यहाँ पे कुछ ऐसा दिख रहा है कि जैसे वेबसाइट बननी स्टार्ट हो चुकी है। तो एक SELECTOR के अंदर आप मल्टीपल प्रॉपर्टी वैल्यू ऐड कर सकते हो, जितनी आप प्रॉपर्टी चाहो उतनी ऐड कर सकते हो। फ्रेंड्स चलिए कुछ और प्रॉपर्टीज देखते हैं। यहाँ पे एच वन में मैं चेंज करना चाहता हूँ, मैं सपोज फॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहता हूँ, यहाँ पे फॉन्ट चेंज करना चाहता हूँ। तो मेरे पास एक प्रॉपर्टीज़ है जिसका नाम है, देखिए यहाँ पे CSS आपको हेल्प भी कर रहा है कि आप इजीली यहाँ से फॉन्ट फैमिली लेना है और आपके पास बहुत सारे फॉन्ट स्टाइल है, आप कोई भी चूज़ कर लीजिए। मैंने वर्डना, जेनेवा, तहोमा, सैंसरिफ ये सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करके मैंने सेव कर दिया। यहाँ पे देखिए ये कूल लग रहा है, ये आपका हेडिंग वन, एच वन आपका, अ, फॉन्ट जो है थोड़ा सा अच्छा हो गया है, क्लियर हो गया है, स्मूथ हो गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो कलर है वाइट थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा, तो आप यहाँ पे जाके आप चेंजेस कर लीजिए। ये कलर पिकर है, आप यहाँ से जो भी सेव करेंगे सेव हो जाएगा, ठीक है। बैकग्राउंड थोड़ा सा चेंज कर लीजिए, बैकग्राउंड चेंज करना है चेंज कर लीजिए, राइट। तो इस तरीके से आप इजीली चेंज कर सकते हैं और जो कलर चाहे आप इजीली रख सकते हैं, ठीक है। ये कलर कुछ अच्छा नहीं लग रहा, मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो now it is looking cool.
तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपने वेब पेज में CSS अप्लाई कर सकते हैं, CSS rules apply कर सकते हैं। अब मैं थोड़े से चेंजेस करता हूँ, जैसे ये बटन है, बटन का देखिए यहाँ पे एक बॉर्डर है ब्लैक कलर का, मैं उसे हटाना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, बटन, और मैंने CSS rule ऐड किया, यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ ऐड कर रहा हूँ बटन के लिए। मैंने कहा बॉर्डर नन, यहाँ पे देखिए बॉर्डर जो है रिमूव हो गया, ठीक है। अब जो है नेक्स्ट चीज़ क्या है, सपोज फ्रेंड्स अब बटन में यहाँ पे क्लिक मी जो है वो ब्लैक कलर में, अगर आप इसका कलर भी चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे कलर लिख दो। बटन में एक प्रॉपर्टीज ऐड किया और कलर मैंने कर दिया सपोज रेड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये बटन का कलर भी रेड हो गया, ठीक है। फ्रेंड्स अब बात करते हैं हम इमेज के कुछ प्रॉपर्टीज़ को चेंज करने के लिए। तो इमेज एज अ SELECTOR लेंगे, IMG टैग, और हम यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लिख देंगे और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ और वैल्यूज़ लिखेंगे। तो इमेज का मैं कॉर्नर चेंज करना चाहता हूँ, उसके कॉर्नर को मैं यहाँ पे चेंज करना चाहता हूँ। तो आप कैसे कॉर्नर को राउंड करेंगे, ठीक है। तो मैं ये होमवर्क आपके लिए दे देता हूँ कि आप ये होमवर्क करके आएंगे कि आपको इस इमेज का कॉर्नर को राउंड कर देना है। तो अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो और वीडियो को लाइक ज़रूर करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में CSS के साथ। Thanks for watching, bye bye.